नमस्कार, उत्तर प्रदेश की खबरों के मेगा बुलेटिन अपना उत्तर प्रदेश में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Kavendra Chauhan. खबरों की ओर रुख करेंगे। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव से पहले समाजवादी पार्टी ने 300 यूनिट फ्री बिजली का अभियान शुरू कर दिया है। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने बताया कि यह अभियान कल से शुरू होगा। उन्होंने कहा, जो लोग फ्री बिजली पाना चाहते हैं वो सपा पार्टी द्वारा दिए जाने वाले फॉर्म में अपना नाम लिखाएं। इस दौरान क्या कुछ कहा अखिलेश यादव ने, आपको सुनवाते हैं।
जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उनका जवाब देंगे। और अगर उन्होंने अन्नदाताओं को आतंकवादी कहा, कौन नहीं जानता कि अन्नदाता को आतंकवादी नहीं कहा भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने, तो फिर आतंकवादी को अन्न क्यों खाते हैं? ये खाना छोड़ दें। और कम से कम भारतीय जनता पार्टी के लोग ये बताएं, किसी बात को कहने से पहले क्या उन्होंने अपने संकल्प पत्र में नहीं लिखा था कि 2022 तक किसानों की आय दोगुनी हो जाएगी? अभी भी जब चुनाव में जा रहे हैं, बहुत सारे चीनी मिलों ने किसानों के गन्ने का भुगतान नहीं किया है। पूरे उत्तर प्रदेश में धान की लूट हुई। पूरे उत्तर प्रदेश में जिन किसानों की फसल का नुकसान हुआ, चाहे ओलावृष्टि से या किसी कारण या जानवर से, अभी तक किसी को मुआवजा नहीं दिया गया, किसी की मदद नहीं की गई। और आज महंगाई के कारण किसानों की कमाई आधी हो गई है। तो ये इन सवालों का जवाब भारतीय जनता पार्टी कब देगी? लगातार सुझाव लिए गए थे और मैंने आपसे कहा कि जिस समय भारतीय जनता पार्टी का मैनिफेस्टो आएगा उसके बाद समाजवादी पार्टी का मैनिफेस्टो लाएंगे। और बहुत सारे सुझाव हमें समय समय पर मिले हैं, सोशल मीडिया के माध्यम से ही मिले हैं, हमारे शुभचिंतक हैं उन्होंने भी दिए हैं, समय समय पर किसान संगठन के लोग मिले हैं या और संस्थाओं के लोग मिले, उन्होंने भी बहुत महत्वपूर्ण सुझाव दिए हैं। बड़े पैमाने पर डॉक्टर्स मिले हैं, लगातार डॉक्टर्स भी संपर्क में, उन्होंने भी कुछ सुझाव दिए हैं। तो लगातार सुझाव समाजवादी पार्टी को मिले हैं, जिन्होंने दिए हैं उनके सुझावों को रखा है। और मैं फिर भी कहता हूं, अगर कोई सुझाव देना चाहता है तो आज इतने प्लेटफॉर्म्स हैं समाजवादी पार्टी के हैं, मेरे पास भी है, इनबॉक्स भी बहुत सारे मैसेजेस मिले हैं। जैसी तारीखें चुनाव की घोषित हुई या पिछले एक साल से लगातार लोग कुछ न कुछ सुझाव दे रहे हैं। समाजवादी सिद्धांत लागू हो, भेदभाव खत्म हो, जाति के आधार पर फैसले नहीं हो, कानून व्यवस्था बेहतर हो, डेवलपमेंट में इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर हो, सोशल स्कीम्स पहुंचे लोगों तक, रोटी कपड़ा मकान जो बेसिक चीजें हैं कम से कम वो लोगों को मिले। और समाजवादी पार्टी प्रोग्रेसिव काम इसलिए करती है, आपके सामने एग्जाम्पल है। लखनऊ में आप देखिए, वर्ल्ड क्लास मेट्रो है कि नहीं है?
उसी तरह की metro Noida to Greater Noida world class है कि नहीं है? आप आगरा की वर्ल्ड क्लास मेट्रो बन रही कि नहीं बन रही? कानपुर में वर्ल्ड क्लास मेट्रो दी कि नहीं दी? ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के बड़े बड़े नेताओं ने कहा कि नदियां साफ हों। आज दुनिया में बहस इस बात की होती कि नदियां कैसे साफ हों, पानी कैसे साफ मिले। तो एग्जाम्पलरी वर्क किया समाजवादी पार्टी ने, जो गोमती को साफ करके दिखाया। 900 मीटर अगर जुड़ गई होती तो शहर में साफ गोमती बहती। वरुणा पे काम शुरू कर दिया। आपकी इंस्टीट्यूशन बनाई बड़ी बड़ी, चाहे आपके कैंसर इंस्टीट्यूट बनी हो, क्योंकि यहाँ के गरीब लोगों को इलाज कराने मुंबई जाना पड़ता है, दिल्ली जाना पड़ता है, महंगा इलाज कैंसर का है और इलाज लोग नहीं करा पाते हैं, इसलिए समाजवादी सरकार में कैंसर इंस्टीट्यूट बनी। ये सब प्रोग्रेसिव है। लैपटॉप डिस्ट्रीब्यूशन करना ये प्रोग्रेसिव सोच थी। समाजवादी पेंशन देना गरीब माताओं बहनों का, हो सकता है कि कल हम समाजवादी पेंशन को लेकर के आप लोगों को फिर तकलीफ दें एक बार। तो ये समाजवादी पार्टी की लगातार कोशिश है कि प्रोग्रेसिव काम हो, डेवलपमेंट के काम हो, लोगों को जोड़ने का काम हो। हम लोग जोड़ रहे हैं, कभी नफरत की राजनीति नहीं करते, कभी किसी बात को लेकर किसी से नहीं जोड़ते। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के देखिए, हमारे मुख्यमंत्री जी कहते हैं जीन्स इनके ऐसे हैं, याद है या नहीं याद है? अभी कुछ दिन पहले मुख्यमंत्री जी ने कहा कि हमारे जीन्स ऐसे हैं। तो मैं तो चाहूंगा कि मुख्यमंत्री जी हमारा आपका दोनों का सैंपल ले लो, जीन्स चेक कर लो किसके कैसे हैं। हमारा भी सैंपल भेज दो डॉक्टर, हम भी दे रहे हैं, अपना भी सैंपल दे दो।
वहीं चंदौली के मुगलसराय कोतवाली क्षेत्र के कटेसर गांव के समीप पड़ाव रामनगर मार्ग पर ट्रक के धक्के से एक व्यक्ति की मौत के बाद ग्रामीणों ने ट्रकों की आवाजाही एवं मुआवजे की मांग को लेकर भारी संख्या में जाम लगा दिया। सूचना के बाद स्थानीय पुलिस मौके पर पहुंचकर ग्रामीणों को समझा रही थी कि उसी बीच बात बिगड़ गई और ग्रामीणों द्वारा पथराव चालू कर दिया गया, जिस पर पुलिस ने भी लाठियां भांजना शुरू कर दिया, जिस पर कई लोग घायल हुए हैं। वहीं दर्शकों, फर्रुखाबाद में मौसम के बदले मिजाज ने लोगों की चिंता बढ़ा दी है। लोग घरों में दुबके हुए हैं। ऐसा लगता है मानो शहर ने बर्फ की चादर ओढ़ी हुई हो। सुबह से ही कोहरे के चलते विजिबिलिटी भी पूरी तरह बंद है। वहीं मौसम विभाग ने अनुमान जारी कर बताया है कि यहां न्यूनतम तापमान 7 और अधिकतम 18 डिग्री सेल्सियस रहेगा। वहीं कोहरे की वजह से आने जाने वाले वाहनों को चलाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। लोग ठंड से बचने के लिए अलाव का सहारा लेने को मजबूर है।
वहीं हमीरपुर में कोविड नियमों सहित आचार संहिता की धज्जियां उड़ाई गई, जहां धार्मिक कार्यक्रमों की आड़ में बार बालाओं से जमकर ठुमके लगवाए गए। रात भर लगाए गए बार बालाओं ने अश्लील गानों पर ठुमके। आपको बता दें कि इस कार्यक्रम का आयोजन ग्राम प्रधान ने कराया था। इस कार्यक्रम को देखने के लिए भारी संख्या में भीड़ वहां मौजूद रही। सुमेरपुर थाना क्षेत्र के पलरा गांव का ये पूरा मामला है, जिसकी तस्वीरें आपकी स्क्रीन पर चल रही हैं। तो बताइए, जहां एक तरफ ये बड़ा सवाल बनता है कि जहां एक तरफ आचार संहिता लागू है, दूसरी तरफ कोविड को लेकर गाइडलाइंस लागू हैं, उसी बीच इस तरह से बार बालाओं के ठुमकों की जो वीडियो है आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। हमीरपुर के ललपुरा थाना क्षेत्र के गांव से 3 बाइक सवार युवक मुख्यालय की ओर जा रहे थे। जैसे ही बाइक सवार युवक सदर कोतवाली क्षेत्र के संकरी पीपल के पास पहुंचे कि तभी उनकी बाइक असंतुलित होकर खाई में जा पलटी। इस हादसे में 2 लोगों की मौके पर ही मौत हुई है और एक गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
आदित्य शुक्ला सन ऑफ राम बाबू, ये राम रतन नगर यशोदा नगर कानपुर के रहने वाले हैं। घायल अवस्था में इनको रेफर किया गया है कानपुर के लिए। बाकी दो लोग प्रदीप सिंह सन ऑफ अनिल सिंह भरतपुर खड़ेसर कानपुर नगर और मुकेश पाल रामपाल शायर थाना बीमार, ये दोनों मृत अवस्था में आए हैं।
क्या नाम है आपका? नाम?
डॉक्टर दीपक मणि नायक।
दर्शकों, महोबा शहर कोतवाली क्षेत्र के सदर तहसील परिसर में आए दिन लगने वाले जाम को लेकर अधिवक्ताओं में गहरा आक्रोश है। आने जाने वाले फरियादियों के द्वारा बीच सड़क पर साइकिलें और चार पहिया वाहन लगाने से नाराज अधिवक्ताओं ने परिसर में ही जाम लगाकर खड़े वाहनों के तत्काल चालान करने की मांग की है।
आज सभी अधिवक्ता लोगों के मन में ये आया था कि जो इधर से तहसील गेट से और अंदर तक ये रास्ता सीसी गई है, इसमें आम जनता की गाड़ियां आकर के इतनी लग जाती हैं कि यहाँ बैठे हुए अधिकारियों की गाड़ियां जो बाद में आती हैं उन लोगों को गाड़ियां तक स्वयं हटवानी पड़ती हैं। हम ये बैठे बैठे देखते हैं हर बस्ते से, अपने अपने बस्ते से, इसलिए हम लोगों के दिमाग में आया कि हम लोग ही पहल करें सब अधिवक्ता मिलकर, इसलिए हमने गाड़ियों को लगा दिया अगल बगल और जो भी आम जनता की गाड़ियां आई ये मैसेज देने के लिए कि जब वो गाड़ियां रुकेंगी तो ये लोग जो है समझेंगे कि यहाँ नहीं अधिवक्ताओं को दिक्कत होती है।
इस बात को लेकर जाम लगाए हैं। यहाँ ये रास्ते में गाड़ियाँ खड़ी होती हैं और आवश्यक सूचना यहाँ उप जिलाधिकारी की लगी हुई है कि गेट से सीसी रोड तहसील के अंदर जो है जो भी वाहन सड़क पर पाया जाएगा उस पर जुर्माना किया जाएगा और कार्रवाई, कोई कार्रवाई नहीं हो रही। जिस दिन तहसील दिवस होता है उस दिन भर जो है यहाँ कोई पूरा रोड खुला रहता है, इसके बाद पूरा रोड जाम रहता है गाड़ियों से।
पीलीभीत में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर सरगर्मियां तेज होती नजर आ रही हैं। प्रत्याशी प्रचार प्रसार करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे। इसी क्रम में प्रत्याशियों के बोल भी बिगड़ते नजर आ रहे हैं। दरअसल 129 पूरनपुर विधानसभा में सपा के पूर्व विधायक पीतम राम की पुत्र वधू आरती महेंद्र यहां से संभावित प्रत्याशी हैं, जिनके पति डॉक्टर महेंद्र अपनी पत्नी के लिए प्रचार प्रसार कर रहे हैं। उनका एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है तेजी के साथ। जरा इस वीडियो को आप ध्यान से सुनिए। रामपुर में पुलिस अधीक्षक रामपुर अंकित मित्तल के साथ 7 और पुलिसकर्मियों के कोरोना पॉजिटिव मिलने से पुलिस विभाग में हड़कंप मच गया। इस मामले पर deputy CMO doctor Manoj Shukla ने बताया कि आज जो रिपोर्ट आई है उसमें एसपी रामपुर कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। साथ में 7 पुलिसकर्मी भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इस तरह 8 पुलिस विभाग से कोरोना संक्रमित आज पाए गए। इसके अलावा आज आई रिपोर्ट में कुल 260 लोग कोरोना संक्रमित मिले हैं।
जो आज रिपोर्ट आई है उसमें एसपी रामपुर संक्रमित हैं, कोरोना पॉजिटिव आए हैं वो, और साथ में 7 पुलिसकर्मी पॉजिटिव पाए गए हैं। कुल मिला के हमारे पास आज जो केस हमारे पॉजिटिव आए हैं वो 260 हैं, 260 केस आए हैं पॉजिटिव। और कुल मिला के जो हमारे पास समय जो हमारे पास पॉजिटिव केस हैं वो हमारे पास 1472 केस हो गए हैं हमारे पास जो पॉजिटिव केस हैं। तो उनको एहतियात रखनी है, अपनी एहतियात रखनी है इनको अपनी, और इनको अपने हिसाब से रहना है, कंटेनमेंट रहना है इनको अपने हिसाब से। और बस यही कहना है कि आप जो नियमावली है को हर उसकी कोरोना की उसे फॉलो करें।
सिद्धार्थनगर में दो सगे भाइयों में जमीनी विवाद को लेकर मारपीट हो गई, जिसमें दोनों पक्षों के कई लोगों को गंभीर चोटें आई हैं। प्राथमिक उपचार के बाद प्रभारी CHC Baunsi doctor RK Singh ने 3 को जिला अस्पताल रेफर। गलहौरा थाना क्षेत्र के कोहनवार खुद का ये पूरा मामला है। गलहौरा थाना पुलिस ने इसका मेडिकल कर फिलहाल वो जांच में जुट गई है। बदायूं की 117 विधानसभा दातागंज में चुनावी पारा चढ़ चुका है।
एक बार फिर न्यूज वर्ल्ड इंडिया जो है।
आपको बता दें कि 14 फरवरी को यहां मतदान होना है। प्रत्याशियों के चुनावी वादे भी खूब हो रहे हैं, लेकिन जनता के मन में क्या है ये जानना भी जरूरी है। 117 विधानसभा की जनता क्या कुछ कहती है, इस रिपोर्ट में देखिए।
जो है गांव की तरफ रुख करके पहुंची है 117 विधानसभा के नेता झुकसा ग्राम पंचायत में, और यहां से जानेंगे कि जनता का मूड क्या है, जनता क्या चाहती है। और युवा कुछ हमारे साथ हैं, कुछ देख सकते हैं कि यहाँ के गांव के ग्रामीण भी एकत्रित हैं। ये जानेंगे कि 2022 चुनाव नजदीक है, क्या चाहते क्या है?
भैया बहन जी आना चाहिए इस साल।
अच्छा, एक चीज बता दीजिए, 2017 और 17 से जो है 2007 सिनोद साक्य रहे थे, बहन जी का शासन था, क्या क्या कार्य हुए?
काफी कार्य हुए थे,
बहुत बढ़िया सरकार चलाई बसपा ने, बहुत बढ़िया सरकार चली बसपा सरकार ने, 2017 में मायावती की सरकार बहुत अच्छी चली।
हाँ, अच्छा, वो मायावती की सरकार में क्या क्या अच्छे कार्य थे?
बहुत गुंडागर्दी समाप्त की।
अच्छा, अब क्या लगता है भाजपा सरकार में गुंडागर्दी है?
गुंडागर्दी इतनी है कम है।
14 फरवरी को वोटिंग होनी है, किसे वोट करेंगे?
मैं तो हाथी को देंगे।
भैया आप युवा हैं, वोट बन गया है? अरे सुनिए, वोट बन गया आपका? वोट बन गया है?
हाँ,
कितनी बार वोट डाल चुके हैं?
पहली बार डालेंगे।
अच्छा, पहली बार डालेंगे। किसकी सरकार बनाएंगे?
मायावती जी।
अच्छा, एक कोई अच्छे कार्य मायावती के एक बता दीजिए, क्या अच्छा किया?
हाँ, बहुत सब कुछ किया।
क्या क्या?
ये गैया तो ना छोड़ी जा सरकार, जा सरकार में गैया ज्यादा है।
गैयों से क्या दिक्कत हो रही है?
गैया जिसकी एक बीघा फसल है बा भी उजड़ रही है, खा लेती है गैया।
गैयों की क्या समस्या बता रही थी आप?
गैया छुटवा दी है योगी ने, सब फसल खा लेती है, हम क्या खाए बताओ, का कैसे पेट पाले हैं?
हाँ, अच्छा
जगह जगह गैया ने रोक लगा दी, गैया छुटवा दी।
अच्छा, अब जो है ये आने वाले 2000 अभी मतदान है, किसको वोट करेंगे?
मायावती को।
आप किसको वोट करेंगे? आप?
बहन जी को।
अच्छा, क्यों बहन जी में ऐसा क्या है?
क्या है बहन जी में?
हाँ,
बहन जी ने शिक्षा दी है और देखो बहुत बहुत सी अब ये मोदी सरकार आई है, बच्चे इधर फिर रहे हैं इधर, ये गल्ला से क्या पेट भर रहा है?
पढ़ाई लिखाई किया है। अब कीड़ा मकोड़ा जैसे आदमी मर गए।
ये 2000 रुपए दे रहे हैं, इससे क्या चीनी पत्ती चलेगी? इससे क्या क्या चल रहा है इससे?
बहन जी में 300 रुपया सिलेंडर भरे जाते।
हाँ हाँ हाँ, अम्मा आप क्या कह रहे हो?
हाँ, हम जा कह रहे हैं बहन जी ने सिलेंडर भर देते 300 रुपया में, अब 1000 रुपया में सिलेंडर भरे जाते।
हाँ हाँ,
अब कीड़े मकोड़े जैसे आदमी मर गए तो ये अभी
सही बात, सही बात।
अभी जो गल्ला दे रही, गल्ला से आदमी मर गया तो गल्ला कौन खा रही है?
सही बात है,
आदमी जो इंसान मर गई है तो गल्ला कौन खाइए? अच्छा अच्छा डॉक्टर के अस्पताल बंद कर दिया जाता, बाय वक्त स्कूल बंद कर दे, बालक ना पढ़िए लिखिए तो आजकल कौन बुझिए बालकन के ताई।
सही। मतदान होना है, किसे वोट करेंगे?
हम तो भैया मोदी को वोट देंगे।
अच्छा, क्या मोदी की कुछ अच्छाइयाँ बताइए।
मोदी देखो महीना में दूमा कोटा बांटत हुआ, और देखो गैया छोड़ दी है मोदी ने, थोड़ी ना छोड़ी है, गाँव वाले ने छोड़ी है।
हाँ, सही बात, बिल्कुल सही बात।
अब लोग ठंट मान लो पकड़, ठंट छोड़ दो, अब गाभिन पकड़ लो, गरीब आदमी को दूध मिलो मोदी की सरकार से।
हाँ,
हाँ, और गरीब आदमी अपने अपने रखा ले तो रईस ने खाती, गरीब ने थोड़ा ना खाती हैं।
अच्छा, 117 विधानसभा दातागंज, इसमें राजीव सिंह बब्बू भैया विधायक, तो किस किस तरह के कार्य हुए हैं?
उनने काम तो बढ़िया करे हैं।
अब तो सरकार ने उन पे भरोसा जताया है, टिकट भी उनको घोषित कर दिया है बीजेपी से, किसे चुनेंगे?
हम तो साहब भैया बिना ही चुनेंगे बब्बू भैया को।
ये पीछे भैया हैं, क्या 2022 में किसकी सरकार बनवा रहे हैं?
भैया फूल की बनावेंगे कि नहीं बनावेंगे?
अच्छा,
गुंडा खत्म, गुंडा कितनी खत्म, सीधे से कैमरा करो,
बहुत बढ़िया।
झंडी झंडी लहरा रही कमल की।
पूरा कार्यालय है, कोई कहता है दुविधा ना आया।
अच्छा, बहुत बढ़िया। हाँ, बहुत देर से देख रहे हैं। क्या 14 फरवरी को मतदान होना है, किसे वोट करेंगे?
नहीं, हम तो भैया अपनी बहन जी को ले देंगे।
अच्छा, बहन जी के कोई कार्य बता दीजिए यहाँ पे।
भैया बहन जी कार्य हो ना हो, हम तो जैसे देंगे उसी के लिए देंगे वोट।
10 साल पे यहाँ पे बहन जी के बीएसपी से सुनोद साक्य रहे थे, क्या क्या कार्य हुए थे?
अरे बहुत कुछ हुआ, कुछ भी नहीं हुआ हो। मैं गैया गैया छुट रही है या कहना रात दिन हमारी सब फसल खाई जा रही है, सब फसल खाई जा रही है। बोलो।
2013 20,000 नुकसान हो
हाँ 2013 20,000 नुकसान हो रहा हमारा।
इधर इधर भैया हैं, क्या कहना चाह रहे हैं? हाँ हाँ,
क्या कहना चाह रहे हैं, बहन जी को वोट दें। तो बेरोजगारी ऐसी हुई है जिनने सब कंपनी के प्राइवेट कर दी है। अब की जनता कतई मारी जाई। आज आज समझो सुगड़ा साफ है जिनको बहन जी पूरी बहुमत से आएंगी तो हम बता रहे हैं ना, लोड कर लो हमारी बात। बेरोजगारी सीमा पहुंची है।
हाँ, आप युवा हैं, ठीक, वोट बन गया? अच्छा, पहली बार वोटिंग करेंगे? किस किस की सरकार बनवा रहे हैं?
विधानसभा चुनाव 2022 के नजदीक आते ही मैनपुरी की पुलिस सुरक्षा व्यवस्थाओं को लेकर सतर्क हो चुकी है। पूरा मामला किसनी थाना क्षेत्र के इटावा मैनपुरी बॉर्डर का है, जहां मुखबिर द्वारा पुलिस को यह सूचना मिली कि अंतरजनपदीय 5 चोर विभिन्न इलाकों से मोटरसाइकिल चुराकर मैनपुरी जनपद में रास्ते में बेचने की फिराक में है। जिसके बाद बॉर्डर पर चल रही चेकिंग के दौरान 5 अभियुक्तों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया, जिनके पास से 9 मोटरसाइकिल, अवैध तमंचा, कारतूस बरामद किए गए हैं।
आगामी इलेक्शंस को लेकर के जनपद में सघन चेकिंग अभियान पूरे जनपद में चलाया जा रहा है, जिसमें हमारी टीमें जगह जगह पर लगी हुई बैरियर्स पर। इसी क्रम में इटावा किसनी बॉर्डर पर चेकिंग चल रही थी और वहां पर चेकिंग के दौरान जो है कुछ संदिग्ध वाहन एवं व्यक्ति दिखाई पड़े। उनको फिर चेक किया गया तो उनके कब्जे से चोरी की 10 गाड़ियां, मोटरसाइकिलें, साथ में 4 तमंचे और ये 5 बदमाश टोटल जो है इसमें अरेस्ट हुए हैं। इसमें से प्रदीप कश्यप इटावा का है, अभिषेक शाह भी इटावा का है, इस्फाक ये भरथना इटावा का है।
मुरादाबाद के संभल रोड गागन के पुल पर भीषण जाम लगने से आम जनता को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। बताया जा रहा है कि पुल की मरम्मत के लिए ये जाम लगा है। करीब 2-3 किलोमीटर तक ये जाम लगा, दोनों ओर वाहनों की लंबी लंबी कतारें देखी गई हैं।
खबर बलिया से है, जहां बलिया नेता प्रतिपक्ष राम गोविंद चौधरी ने अपने समर्थकों के साथ हाथों में अन्न लेकर संकल्प लिया और कहा कि जब तक किसानों के हत्यारों को सजा नहीं मिल जाती, किसानों के साथ न्याय नहीं हो जाता, ये हमारा आंदोलन जारी रहेगा। वहीं उन्होंने कहा कि केशव प्रसाद मौर्य और योगी आदित्यनाथ की बात पूरा देश जान गया है कि कौन क्या है। हर धर्म जाति के लोगों ने मन बना लिया है। इस बार प्रदेश में अखिलेश यादव को मुख्यमंत्री बनाना है। अब भाजपा कितना भी झूठ फरेब करे, कितनी भी चाल चले, जनता सब जानती है।
निर्दल भी लड़ेंगे तो लोकतंत्र है, लेकिन लड़ाई दो में होनी है।
तो क्या ये गठबंधन जो भाजपा के साथ गठबंधन आप लोगों ने किया है ओम प्रकाश राजभर के,
अब गठबंधन के विषय में बात केवल राष्ट्रीय अध्यक्ष जी कहेंगे, उसमें हम कुछ नहीं बोलेंगे।
अभी सर देखा जा रहा है कि अभी बीजेपी पूर्वी और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लिए 1000 योगी और मोदी की तस्वीर लगाकर साड़ियां वितरण करने की तैयारी में है, क्या कहेंगे सर?
ये तो मैं विधानसभा में उठाया था, 5 किलो गेहूं 60-65 रुपये का, 165 रुपये का झोला, अब मोदी योगी जी का चेहरा।
जी।
आपको याद होगा माननीय अखिलेश यादव मुख्यमंत्री, राशन कार्ड पर उनका नाम फोटो हो गया था।
लखनऊ में मंत्री ब्रजेश पाठक ने धर्मगुरु मौलाना कल्बे जवाद से मुलाकात की। ये मुलाकात मौलाना कल्बे जवाद के आवास पर हुई। फिलहाल ये एक शिष्टाचार भेंट बताई जा रही है। तस्वीरें आप देख सकते हैं, लखनऊ की तस्वीरें हैं जहां ब्रजेश पाठक और कल्बे आजाद साहब ने मुलाकात की है, लेकिन इसको एक शिष्टाचार मुलाकात के तौर पर बताया जा रहा है। तो मंत्री ब्रजेश पाठक के साथ धर्मगुरु मौलाना कल्बे जवाद नजर आए हैं, लेकिन जब तक सियासत इसको कोई रंग रूप दे पाती उससे पहले ही बताया गया है कि एक शिष्टाचार भेंट तक ही सीमित है। लखनऊ में पत्नी की हत्या कर पति ने फांसी लगाने की कोशिश की, जिसके बाद आसपास के लोगों ने शख्स को फंदे पर झूलता देख अस्पताल पहुंचाया। वहीं मृतका के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। मृतका की मां के शिकायती पत्र के आधार पर पुलिस आगे की कार्रवाई में जुट गई है। पूरा मामला आपको बता दें कि आलमबाग थाना क्षेत्र का है।
आज 18 जनवरी की सुबह हमें सूचना मिली कि एक व्यक्ति ने फ़ोन से द्वारा ये बताया कि उसने अपनी बाइक पे हमला किया है। तो वहाँ पे पुलिस जब पहुँची तो ये पता चला कि बाइक की डेथ हो चुकी है और पति ने प्रयास किया हाथ में किया गया, लेकिन वो ठीक है। उसको भर्ती कराया गया अस्पताल में, जहाँ उसकी रिपोर्ट कोविड पॉजिटिव आई है। अब डॉक्टरों द्वारा उसका उपचार किया जा रहा है।
हमारी दीदी को का मर्डर कर दिया गया है, इस वजह से हम लोग आलमबाग थाने आए हुए हैं।
किसने मर्डर किया?
हमारे जीजा ने,
क्या कुछ रहा, कोई पहले विवाद होता था, किस कारण मारा है?
वो हमारे जीजा का हमारी जब से हमारे भैया खत्म हो गए उनका हमारी भाभी से चक्कर चल रहा है, इसी वजह से उन्होंने हमारी दीदी को खत्म कर दिया। वो उनके साथ रहना चाहते हैं। हमारे मम्मी पापा को सबको बहुत परेशान करते हैं।
2022 विधानसभा चुनाव के लिए बिगुल तो बज चुका है और जनपद शामली में 10 फरवरी को पहले चरण के लिए मतदान होना है, जिसके लिए शामली में नामांकन प्रक्रिया चल रही है। आज गठबंधन प्रत्याशी प्रसन्न चौधरी ने शामली कलेक्ट्रेट पहुंचकर अपना नामांकन पत्र दाखिल किया और कहा कि इस बार जनता महंगाई, बेरोजगारी और किसानों के मुद्दों को देखते हुए मतदान करेगी। इस बार बीजेपी का सफाया होने वाला है।
सबसे पहले तो मैं सबका धन्यवाद करता हूं और राष्ट्रीय लोकदल के राष्ट्रीय अध्यक्ष चौधरी जयंत सिंह का आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने मुझे इस लायक समझा कि अपनी पार्टी का और गठबंधन का प्रत्याशी बनाया। उनका बहुत बहुत धन्यवाद। रही बात मुद्दों की, यहाँ बीजेपी के खिलाफ ज़बरदस्त आक्रोश है लोगों के अंदर, क्योंकि बीजेपी ने जो वादे किए थे उनमें से कोई वादा पूरा नहीं किया। आज की समय में किसानों के प्रति उन्होंने वादा किया था कि हम आपकी आय, किसानों की आय दुगनी करेंगे, लेकिन वो आय एक चौथाई रहेगी। उन्होंने वादा किया था कि 2 करोड़ युवाओं को रोजगार दिया जाएगा। युवाओं को रोजगार तो मिले ही मिले नहीं, ऊपर से और यदि उन्होंने रोजगार मांगा तो उनके ऊपर लाठियां बरसाई गई पुलिस की।
मुरादाबाद के कलेक्ट्रेट पर जिला प्रशासन द्वारा बैरिकेडिंग करवा दी गई है। जनपद में विधानसभा चुनाव को लेकर प्रत्याशी द्वारा नॉमिनेशन फाइल किया जाएगा, जिसको लेकर जिला प्रशासन द्वारा तैयारी पूरी कर ली गई। कोरोना संक्रमण को देखते हुए प्रत्याशी के साथ 2 समर्थकों को जाने की अनुमति दी गई है। बैरिकेडिंग लगने के बाद अधिकारियों द्वारा सारी व्यवस्थाओं का जायजा लिया जाएगा और सुरक्षाकर्मियों व्यवस्था को लेकर दिशा निर्देश भी अधिकारियों द्वारा दिए गए हैं।
21 तारीख को जो हम लोगों का नॉमिनेशन चालू हो रहा है, इसको लेकर के 3 स्तरीय हम लोगों ने कर रखा है। सबसे पहले रोड के पास गाड़ियों को हम रोक रहे हैं, उनको पार्किंग भी दे रहे हैं कि अपनी फोर व्हीलर्स को वहाँ तक रोक ले वो। उसके बाद हम पैदल वालों को आने दे रहे हैं और जहाँ बिल्कुल कलेक्ट्रेट के करीब, जहाँ पे हमारा नॉमिनेशन स्थल से 200 मीटर की दूरी पे हम नो मैंस लैंड कर रहे हैं, वहाँ सिर्फ कैंडिडेट और उनके 2 समर्थक, सिर्फ 3 लोग आ सकते हैं। उसी के लिए भी ये हमारी बैरिकेडिंग चल रही है इस वक्त।
सर, किस तरह के मतलब सुरक्षा के इंतजाम रहेंगे कलेक्ट्रेट पर? कोरोना काल भी चल रहा है।
देखिए, इसको लेकर के ऑनरेबल ECI ने पहले ही काफ़ी कुछ कह रखा है कि कैंडिडेट और +2 सिर्फ 3 लोग आ सकते हैं, एक बात। जुलूस नहीं निकलेगा, दूसरी बात। तीसरी बात कि हम लोगों ने यहाँ पे हमारे चार कलेक्ट वो हैं, एडीएम सिटी के कार्य, एडीएम सिटी का कोर्ट, सिटी मजिस्ट्रेट का कोर्ट, एडीएम बाहर का कोर्ट और एसडीएम कोर्ट में 4 विधानसभाएं हो रही हैं।
तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। शुक्रिया।